हेलो दोस्तों तो आ, हमारी circuit breaker control circuit series में ये दूसरा वीडियो है। आज हम लोग एक एलिमेंट इसमें ऐड करने वाले हैं और वो एलिमेंट है Local-Remote switch. ठीक है, तो आप अब अभी अपने स्क्रीन पे आप देख रहे हैं, देख पा रहे होंगे कि ये जो ये जो एक डायग्राम है, ये एक outdoor outdoor 33 K V outdoor vacuum circuit breaker है। और इसमें जो ये जो रेड स्क्वायर में दिखाया हुआ है, ये है हमारा Local-Remote switch. और आप ये सेम स्विच जो है ये आप इस आ, इस ड्राइंग में भी देख सकते हैं। एक सीजीएल का thirty three K V outdoor vacuum circuit breaker है। इसमें आप देख सकते हैं कि ये जो स्क्वायर रेक्टेंगल है रेड कलर का, उसमें Local-Remote switch दिखाया हुआ है। तो इसको हम लोग आज स्टडी करने वाले हैं। ठीक है, तो उसके पहले हम लोग क्या करेंगे, जो हमने पहले जो सर्किट बनाया था Circuit Breaker Control circuit का बेसिक, सबसे बेसिक जो सर, का, सर्किट डायग्राम बना था, उसको हम लोग फिर से एक बार रिवाइज करेंगे, थोड़ा डायग्राम बड़ा करके। ओके, तो अभी आप देख पा रहे होंगे, तो, तो इसमें आप देख सकते हैं कि ये जो है, ये जो ये जो रेक्टेंगल है ये कंट्रोल पैनल रिले पैनल का है। ये जो रेक्टेंगल यहाँ पे दिखाया हुआ है ये है हमारा Breaker. ओके, और आ, दो वायर जो हमारा डीसीडीबी से दो वायर आते हैं, एक है पॉजिटिव का, पॉजिटिव डीसी पॉजिटिव, और दूसरा है डीसी नेगेटिव। तो उसको उस पर फेरूल्स क्या होते हैं, J one and J two. Okay, ये आते हैं हमारे एमसीबी, जो पैनल में, जो कंट्रोल पैनल में जो एमसीबी होता है उसको आते हैं। फिर उसके बाद J1 का हो जाता है, एमसीबी के बाद J1 का हो जाता है K1 और J2 का हो जाता है K2। Okay, फिर ये K2, K1 जो है वो हम लोग डिस्ट्रीब्यूट करते हैं पूरे पैनल में। ओके, ठीक है, और आ, इस तरह से ये K1 जो है ये टीएनसी स्विच को जाता है, फिर टीएनसी स्विच, फिर यहाँ पे ये टीएनसी स्विच का रिमोट क्लोजिंग के लिए यहाँ पे जाता है। रिमोट क्लोजिंग के लिए फेरूल है K21। Okay, तो हमें याद रखना है, डीसी पॉजिटिव के लिए K1 है, डीसी नेगेटिव के लिए K2 है, और क्लोजिंग के लिए के ट्वेंटी वन है। फिर ट्रिपिंग ट्रिपिंग जो है वो टीएनसी स्विच से भी होता है और tripping relay master trip relay से के कांटेक्ट से भी ट्रिपिंग को जाता है वायर्स ओके और ट्रिपिंग के लिए फेरुल हम लोग यूज़ करते हैं के ट्वेंटी थ्री इस डायग्राम ने हमने सिर्फ़ एक ही ट्रिप कॉइल दिखाया हुआ है। अगर यहाँ पे ट्रिप कॉइल टू होता तो ट्रिप कॉइल टू होता तो उसको फेरुल होता के फिफ्टी थ्री ठीक है? और हम लोग नेगेटिव कंटिन्यूसली क्लोजिंग और ट्रिपिंग कॉइल को देके रखते हैं। और जब पॉजिटिव एक्सटेंड होता है टी एन सी स्विच से या T T local T N C remote T N C या मास्टर ट्रिप रिले से तो वो रिस्पेक्टिव क्लोजिंग या ट्रिपिंग कॉइल हमारा एनर्जाइज हो जाता है ओके तो अभी हमने इस तरह से देखा रिवाइज किया जो हमने लास्ट वीडियो में सीखा था, ठीक है? अभी अभी हम लोग देखेंगे कि नीड इसकी ज़रूरत क्या है need for local remote switch ठीक है? तो लास्ट टाइम हमने देखा था remote closing remote closing C P R P T N C switch से रिमोट क्लोजिंग किस तरह से होता है हमने देखा था। तो आप देख सकते हैं ये है हमारा टी एन सी स्विच ठीक है ना? और टी एन सी स्विच है, जब उसको पॉजिटिव एक एंड पे डायरेक्टली हम दे के रखते हैं और ये येलो दिखा हुआ है क्लोज की तरफ़। जब हम लोग T N C switch close की तरफ़ देंगे तो ये जो है पॉजिटिव पल्स ये डायरेक्टली यहाँ पे टी एन सी स्विच के आ, आगे जाके उसको कनेक्ट होता है और फिर ये डायरेक्टली क्लोजिंग कॉइल को एनर्जाइज करता है क्योंकि क्लोजिंग कॉइल को एक नेगेटिव डायरेक्टली दे के रखते हैं हम लोग ठीक है? तो इस तरह से हमारा हम लोग रिमोटली Breaker को क्लोज कर सकते हैं। पर यहाँ पे सपोज़ हम लोग Breaker का मेंटेनेंस कर रहे हैं ठीक है? कोई उस Breaker में हाथ डाल के उसका मेंटेनेंस कर रहे हैं और जो कंट्रोल पैनल में है उसको मालूम नहीं है कि क्या मेंटेनेंस हो रहा है कि नहीं हो रहा है, उसको कुछ आइडिया नहीं है। और मेंटेनेंस हमारा चालू है और सपोज़ उसने किसी आदमी ने कंट्रोल रूम में से टीएनसी स्विच को गलती से क्लोज कर दिया तो क्या होगा? ये पॉजिटिव एक्सटेंड होगा डायरेक्टली क्लोजिंग कॉइल को और हमारा Breaker क्लोज हो सकता है, क्लोज हो जाएगा। और अगर Breaker क्लोज हो गया तो जो Breaker के अंदर काम, Breaker में हाथ डाल के काम कर रहे हैं उसका हाथ को डैमेज हो सकता है, कुछ भी एक्सीडेंट हो सकता है। इसके लिए ये प्रिवेंट करने के लिए हम लोग Local-Remote switch use करते हैं, ठीक है। तो अभी देखेंगे हम लोग, तो Local-Remote switch जब यूज़ करेंगे तो जब वो लोकल मोड पे होगा तो उसको हम लोग रिमोटली क्लोज नहीं कर सकते। तो अभी देखेंगे उसको कैसे, उसका वायरिंग डायग्राम कैसे होता है, ठीक है।
तो ये हमने अभी एक फिफ्थ एलिमेंट फिफ्थ एलिमेंट आप देख रहे हैं, ये फिफ्थ एलिमेंट हमने इंट्रोड्यूस किया है, ये हमारा Local-Remote switch। अभी उसका, अभी पहले क्या हुआ था, पॉजिटिव जो है हमने डायरेक्टली टीएनसी स्विच को एक्सटेंड किया था, ठीक है, और, और इसको भी पॉजिटिव डायरेक्टली हमने, और जो कंट्रोल पैनल में जो टीएनसी स्विच था उसको भी डायरेक्टली पॉजिटिव एक्सटेंड किया था। पर अभी हम लोग ने उसके बीच में एक Local-Remote switch introduce किया है। हमारा फिफ्थ एलिमेंट है Local-Remote switch, उसको हमने इंट्रोड्यूस किया है। अभी positive directly, local TNC switch या रिमोट टीएनसी स्विच को ना जाके पहले local-remote switch, Local-Remote switch को जाएगा, ठीक है। फिर ये के वन गया Local-Remote switch के, फिर वहाँ से दो वायर्स निकलेंगे, एक जाएगा हमारा, एक जाएगा हम, एक जाएगा हमारा, अ, टीएनसी, लोकल टीएनसी स्विच को, उसका फेरुल हमने के थ्री यूज़ किया हुआ है, ठीक है। और दूसरा जो है के फाइव वो जाएगा हमारे रिमोट टीएनसी स्विच जो कि कंट्रोल पैनल में है उसको जाएगा, उसको हम लोग क्लोजिंग पॉजिटिव भी बोलते हैं, ओके। तो ठीक है, तो इस तरह से हमने, हमने Local-Remote switch को इंट्रोड्यूस किया है यहाँ पे, और जो पॉजिटिव है वो ऐसे, अ, local-remote switch through, Local-Remote switch through जाएगा, ठीक है। तो हम लोग अभी इसका ऑपरेशन देखेंगे, ऑपरेशन कैसे होता है उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, पहले लोकल क्लोजिंग करेंगे, Breaker को लोकली क्लोज करेंगे, ठीक है। तो अभी हमने क्या किया है, Local-Remote switch जो है वो लोकल पोजीशन पे है, ठीक है। ये येलो, इसको हमने येलो मार्क किया हुआ है, ओके। तो क्या होगा, ये जो पॉजिटिव है यहाँ से आ रहा है के वन जो है वो एक्सटेंड, वो एक्सटेंड होगा क्योंकि ये लोकल पे है, तो वो एक्सटेंड होगा के थ्री को और वो जाके बैठेगा टीएनसी स्विच के एक एंड पे, ओके। तो जब भी हम लोग टीएनसी स्विच को क्लोज पे डालेंगे उसी मोमेंट पे ये पॉजिटिव एक्सटेंड होगा हमारे क्लोजिंग कॉइल को। क्लोजिंग कॉइल को नेगेटिव ऑलरेडी हमने परमानेंट दे के रखा हुआ है, तो हमारा Breaker क्लोज हो जाएगा। उसको हमने, इसका मतलब है कि हमने Breaker को लोकली क्लोज किया है, ठीक है। अभी हम लोग रिमोट ऑपरेशन देखेंगे, remote closing of with LR switch, ठीक है, ठीक है। अभी हमको, हम उसको रिमोट, रिमोटली क्लोज करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो हमने क्या किया, अभी Local-Remote switch को हमने रिमोट पे डाल दिया। अभी येलो, येलो इससे आप देख सकते, तो ये जो के वन है वो इस तरह से एक्सटेंड होगा, ठीक है। वो अभी, अ, टीएनसी स्विच को नहीं जाएगा, वो अभी जाएगा के फाइव को, ठीक है, के फाइव को जाएगा आ, और वो पॉजिटिव जो है टी एन सी स्विच को जाएगा। फिर हम हम लोग और ये पॉजिटिव फिर के ट्वेंटी वन एक्सटेंड होके हमारे क्लोजिंग कॉइल को जाएगा, ठीक है। ओके, फिर से एक बार हम लोग देखेंगे local closing L R switch with L R switch. Okay, अभी हमने आ, अभी उसका अभी हमने एक्सीडेंट कैसे प्रिवेंट होता है वो देखेंगे हम लोग। सपोज हम लोग Breaker पे काम कर रहे हैं, Local-Remote switch हमने लोकल पे डाला हुआ है, ठीक है। तो अभी क्या होगा, ये जो पॉजिटिव है यहाँ पे टीएनसी स्विच तक एक्सटेंड होगा, तो हम ब्रेक Breaker को लोकली क्लोज कर सकते हैं। पर आप देख सकते हैं कि अभी जो रिमोट पॉजिटिव है वो हमारे टीएनसी स्विच को नहीं जा रहा है, there is no positive to the TNC switch, तो रिमोटली कोई भी उसको क्लोज नहीं कर सकता। इधर पॉजिटिव ही नहीं है के फाइव में, there is no positive in K five, K five को पॉजिटिव नहीं है, तो फिर हम लोग इसको रिमोटली क्लोज ही नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग Breaker पे Breaker का मेंटेनेंस कर सकते हैं लोकल पे डाल के। तो इसके लिए हम लोग Local-Remote switch का यूज़ करते हैं। तो अभी आपने देखा Local-Remote switch कैसे काम करता है और उसका वायरिंग डायग्राम, ठीक है। तो thank you very much guys, और नेक्स्ट लेक्चर में इस तरह से हम लोग और एक एलिमेंट ऐड करेंगे। अगर आपको कोई भी डाउट्स है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में एक फेसबुक ग्रुप का लिंक डाल दूंगा मैं, तो उस पर आप कुछ भी आपको अगर डाउट्स है तो पूछ सकते हैं। Thank you so much guys.